फूलों की तरह महकते रहो और सितारों की तरह चमकते रहो। किस्मत से मिली है ये ज़िंदगी, खुद भी खुश रहो और सबको खुशियाँ बांटते रहो। खुद भी खुश रहो और सबको खुशियाँ बांटते रहो। अपनी बात की शुरुआत एक सवाल से करना चाहूँगा। आपने तालाब भी देखा है और कुआं भी देखा है। आपने तालाब का पानी भी पिया है और कुएं का पानी भी पिया है। अगर आपके सामने एक और तालाब का पानी हो और दूसरी ओर कुएं का पानी हो तो आप कौन सा पानी पीना पसंद करेंगे? कुएं का पानी। आप ये बताएंगे क्यों? क्योंकि तालाब तो बहुत बड़ा होता है और कुआं छोटा सा होता है, फिर हम तालाब की बजाय कुएं का पानी पीना क्यों पसंद करते हैं? हम्म, बहुत अच्छा जवाब दिया कि कुएं में रोज नया नया पानी आता रहता है, इसलिए कुएं का पानी ज़्यादा मीठा मीठा होता है। तो हमारे सामने तालाब भी है, कुआं भी है, और तालाब में भी पानी भरा हुआ है, कुएं में भी पानी भरा हुआ है, लेकिन हम तालाब की बजाय कुएं का पानी पीना ज़्यादा पसंद करते हैं। उसका एक ही कारण है, तालाब बड़ा होता है पर कुआं गहरा होता है। तालाब बड़ा होता है पर कुआं गहरा होता है। इसलिए अपने जीवन में इस बात की हमेशा सीख लेनी चाहिए कि तालाब की तरह बड़ा बनना अच्छी बात है, पर कुएं की तरह गहरा बनना उससे भी अच्छी बात है, उससे भी बड़ी बात है। तो हम केवल तालाब की तरह बड़े ना होते जाएं, वरन हमें कुएं की तरह अपने जीवन में गहराई भी लेकर के आनी चाहिए, क्योंकि जब जीवन में गहराई आती है तो मिठास अपने आप बढ़ती चली जाती है। हमारी भारतीय संस्कृति ने हमें बहुत प्यारा संदेश देते हुए कभी एक लाइन कही थी, और मैं चाहूँगा कि वो लाइन हमें जीवन भर याद रखनी चाहिए। इससे हमारा तन भी स्वस्थ रहता है, हमारा मन भी स्वस्थ रहता है, और हमारी आत्मा की उज्ज्वलता भी सदा बढ़ती चली जाती है। और वो प्यारी सी लाइन है, नंबर एक कम खाओ, नंबर दो गम खाओ, और नंबर तीन नम जाओ। अगर कम खाओगे तो स्वस्थ रहोगे, और गम खाओगे तो क्लेश नहीं होंगे, और नम जाओगे तो आत्मा की उज्ज्वलता हमेशा बढ़ती चली जाएगी। मैंने कल आपसे कहा था कि हमारे मन की पहली बीमारी है वो है ईर्ष्या। हमारे मन की पहली बीमारी है ईर्ष्या, जो हमें गर्त में ले जाती है। और आज मैं कहूँगा हमारे मन की दूसरी बीमारी है अकड़। मन की दूसरी बीमारी है अकड़, वो भी हमें गर्त में ले जाया करती है। तो इसलिए अगर हम अपने जीवन को स्वस्थ, सुखी और सफल बनाना चाहते हैं तो हमें अपने जीवन में कभी भी अकड़ को स्थान नहीं देना चाहिए। अकड़ को कभी स्थान नहीं देना चाहिए, क्योंकि अकड़ी हुई लकड़ी कभी अच्छी नहीं लगती है। सीधी सरल लकड़ी ही हमेशा अच्छी नजर आती है। जो लकड़ी टेढ़ी मेढ़ी होती है, क्या वो झंडे को धारण कर सकती है?
टेढ़ी मेढ़ी लकड़ी कभी झंडे को धारण नहीं कर सकती। भारत के झंडे को अपने ऊपर धारण करने का गौरव तो सीधी और सरल लकड़ी ही प्राप्त किया कर सकती है। तो अपने जीवन में हमेशा अपने आप को सीधा सरल बना करके रखना चाहिए। एक बार एक बार झरने ने दरिया से पूछा, एक बार झरने ने दरिया से पूछा, अरे तुझे समंदर नहीं बनना क्या? तुझे समंदर जैसा विशाल और विराट नहीं बनना? तो उसने कहा कि नहीं नहीं, मुझे तो समंदर नहीं बनना। पूछा क्यों? क्योंकि समंदर तो बड़ा विराट होता है और दरिया नदी बहुत छोटी होती है। तो नदिया से पूछा तुझे समंदर नहीं बनना? तो उसने बड़ा प्यारा जवाब दिया कि बड़ा होकर खारा बनने की बजाय तो छोटा रहकर मीठा बनना कहीं ज्यादा अच्छा होता है। बड़ा होकर खारा बनने की बजाय छोटा रहकर मीठा रहना ज्यादा अच्छा होता है। तो हमारे जीवन में भी इस बात का सदा बोध रखना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि हम बड़े तो होते जाएं, हम बड़े तो होते जाएं, लेकिन हमारे भीतर की मिठास कहीं कम ना होती चली जाए। हम जितने जितने ऊपर उठें उससे भी ज़्यादा जरूरी है कि हमारी मिठास और ज़्यादा बढ़ती चली जानी चाहिए, हमारी विनम्रता और बढ़ती चली जानी चाहिए, तभी बड़ा होने में मज़ा है। कहीं ऐसा ना हो कि इंसान तो ऊपर उठे और उसकी इंसानियत नीचे गिर जाए, तो उस इंसान के उठने का भी कोई महत्व नहीं हुआ करता है। याद रखना, इंसान जब दो तरीके से देखता है तो हर चीज़ छोटी नजर आती है। जब इंसान दो तरीके से देखता है तो हर चीज़ छोटी नजर आती है। नंबर एक, या तो दूर से देखे, या तो दूर से देखे तो चीज छोटी नजर आती है, या फिर गरूर से देखे तो भी चीज छोटी नजर आती है। तो अपने जीवन में कभी भी अभिमान को जगह नहीं देनी चाहिए। हम स्वाभिमान से भरे रहें ये अच्छी बात है, हम स्वाभिमान से भरे रहें ये अच्छी बात है, पर हमारे भीतर में अभिमान आ जाए ये अच्छी बात नहीं है। क्योंकि अभिमान का मतलब है दूसरों को नीचा दिखाना। अभिमान का मतलब है दूसरों को नीचा दिखाना या दूसरों को नीचा करना, और स्वाभिमान का मतलब होता है खुद को ऊपर उठाना। तो खुद को हमें ऊपर उठाना चाहिए, लेकिन दूसरों को नीचा गिराकर खुद को कभी ऊपर उठाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो कहने का मतलब, हम मैं आज आपसे एक ही निवेदन कर रहा हूं कि ये जो अहंकार, जो अकड़ है, ये हमारे मन की बहुत बड़ी बीमारी है। आप बताएंगे क्रोध क्यों पैदा होता है? क्रोध क्यों पैदा होता है? अहंकार के कारण। ईर्ष्या क्यों पैदा होती है? अहंकार के कारण। नकारात्मकता पैदा क्यों होती है? अहंकार के कारण। तो हमारे जीवन में ये जितने भी दुर्गुण हैं उन सबकी जो मूल जड़ अगर कोई है तो वो हमारे भीतर में पलने वाला अहंकार होता है। जब हमारे अहंकार को ठेस लगती है, जब हमारे अहंकार को चोट लगती है, तो हमारे भीतर में कभी क्रोध का जन्म होता है, कभी ईर्ष्या का जन्म होता है, कभी अपमान का जन्म होता है, कभी नकारात्मकता का जन्म होता है। एक दुर्गुण बहुत सारे दुर्गुण को पैदा कर दिया करता है। तो हमें अपने आप को मोटिवेट करना चाहिए कि मुझे अपने ऊपर कभी भी अहंकार को हावी नहीं होने देना है। भगवान श्री महावीर ने कहा है कि जो अपने जीवन में अहंकार नहीं करता, जो अपने जीवन में अहंकार नहीं करता, वही इस दुनिया में सच्चा धार्मिक हुआ करता है। जो अपने जीवन में कभी अहंकार नहीं करता वही सच्चा धार्मिक होता है। बहुत प्यारी बात कही है, कुल रूप जाति बुद्धि सु, यानी कि जो जीवन में कुल का अहंकार नहीं करता, जो अपने जीवन में धन का अहंकार नहीं करता, जो अपने जीवन में बुद्धि और ज्ञान का अहंकार नहीं करता, जो अपने जीवन में तप का अहंकार नहीं करता, जो अपने जीवन में रूप का अहंकार नहीं करता, उसके जीवन में हमेशा विनम्रता का धर्म पल्लवित होता रहता है, बढ़ता रहा करता है। तो अपने जीवन में अगर हम सच्चे धार्मिक बनना चाहते हैं तो हमें अपने जीवन में कभी भी अहंकार को स्थान नहीं देना चाहिए। मैंने एक बार गुरुदेव से पूछा कि गुरुदेव, आपके प्रवचनों में हजारों लोग आते हैं, आपके प्रवचनों में हजारों लोग आते हैं और प्रतिदिन हजारों लोग आपके प्रवचनों को सुनकर अपने दिन की शुरुआत करते हैं, तो आपको कभी अपने ज्ञान का अहंकार नहीं होता? आपको कभी अपने ज्ञान पर अहंकार नहीं आता? तो गुरुदेव ने बहुत बड़ी प्यारी बात कही जिसे मैं भी जीवन भर याद रखता हूं। गुरुदेव ने कहा, भाई किस बात का अहंकार? गुरुदेव ने कहा कि भाई किस बात का अहंकार? जब जब आसमान पर नजर जाती है तो मन में आता भाई किस बात का अहंकार करें, एक दिन तो ऊपर चले जाना है। और जब जब मिट्टी पर नजर जाती है तो मन में आता भाई किस बात का अहंकार करें, एक दिन तो मिट्टी में ही मिल जाना है। तो जब जब आसमान पर नजर जाए, कभी हमारे भीतर में अहंकार आ जाए तो आसमान को देखना चाहिए, भाई तू किस बात का अहंकार कर रहा है, एक दिन तो तुझे ऊपर चले जाना है। और जब मिट्टी पर नजर जाए तो अपने आप को मोटिवेट करो, भाई किस बात का अहंकार, एक दिन तो इसी मिट्टी में, इसी मिट्टी में मिल जाना, इसी मिट्टी से पैदा हुए हैं और एक दिन इसी मिट्टी में हमें मिल जाना है। तो अगर हम इस तरह से अपने आप को मोटिवेट करते रहेंगे तो मानकर चलिए कभी भी हमारे ऊपर अहंकार हावी नहीं होगा। याद रखना, अहम ने एक ही वहम पाल रखा है, अहम ने एक ही वहम पाल रखा है, और ये वहम है कि मैंने पूरी दुनिया को संभाल रखा है। अहम ने एक ही वहम पाल रखा है कि मैंने पूरी दुनिया को संभाल रखा है। जो व्यक्ति अहंकारी होता है उसको लगता है कि बस मैं हूं तो ये दुनिया चल रही है, अगर मैं नहीं रहूं तो, मैं हूं तो ये घर चल रहा है, मैं ना हूं तो, मैं हूं तो ये समाज चल रहा है, अगर मैं ना हूं तो, मैं हूं तो ये हो रहा है, वो हो रहा है। ये हमारे भीतर में झूठा अहंकार हम पाल कर रखते हैं और हमें अपने आप को लगता है कि हम हैं तो सब है। ऐसा कभी अहंकार नहीं पालना चाहिए। अरे इस दुनिया में, अरे इस दुनिया में गांधी जी भी चले गए तो भी ये दुनिया चल रही है, इंदिरा गांधी चली गई तो भी ये दुनिया चल रही है। कितने ही लोग आए और कितने ही लोग चले गए, पर ये दुनिया तो ऐसी की ऐसी ही चल रही है। तो ये व्यर्थ का गुमान और व्यर्थ का अहंकार हमारे अपने जीवन में नहीं पालना चाहिए। आपको मालूम है रावण का अंत क्यों हुआ?
रावण का अंत क्यों हुआ? अहंकार के कारण। कौरवों का अंत क्यों हुआ? अहंकार के कारण। कंस का अंत क्यों हुआ? अहंकार के कारण। और सद्दाम हुसैन का अंत क्यों हुआ? अहंकार के कारण। ओसामा बिन लादेन का अंत क्यों हुआ? अहंकार के कारण। और याद रखना, उन्होंने अहंकार को नहीं छोड़ा तो उनका अंत हो गया, और अगर हमने भी अहंकार को नहीं छोड़ा तो हमारा भी अंत हो जाएगा। तो प्लीज अपने जीवन में अहंकार को ज्यादा स्थान देने की जरूरत नहीं है। दरअसल हमारी दिक्कत यह है कि कोई हमारी तारीफ करता है तो हम अहंकारग्रस्त हो जाते हैं, और कोई हमारी टिप्पणी करे तो हम आग बबूले हो जाते हैं। कोई टिप्पणी करे तो आग बबूले हो जाते हैं, और कोई तारीफ करे तो हम अहंकारग्रस्त हो जाते हैं। तो जीवन में याद रखना चाहिए कि कोई तारीफ करे तो हमें पिघलना नहीं चाहिए, कोई हमारी तारीफ करे तो पिघलना नहीं चाहिए, और कोई हमारी टिप्पणी करे तो हमें उबलना नहीं चाहिए। कोई हमारी तारीफ करे तो पिघलना नहीं चाहिए। प्रशंसा में पिघलो मत और आलोचना में उबलो मत। प्रशंसा में पिघलो मत और आलोचना में उबलो मत। एक मूर्तिकार जो बहुत शानदार मूर्तियां बनाया करता था, उसको अहंकार था अपने आप पर कि मैं जैसी मूर्तियां बनाता हूं वैसा कोई इस दुनिया में बना नहीं सकता। अपने आप पर अहंकार, अपनी आर्ट पर अहंकार कि मैं जैसी मूर्ति बनाता हूं वैसा इस दुनिया में कोई नहीं बना सकता है। और कहते हैं कि उस पर अहंकार इतना हावी हो गया, इतना हावी हो गया कि वो दूसरों को कुछ समझने ही नहीं लगा, दूसरों को कुछ नहीं समझता था। कोई आता था कि भाई मुझे मूर्ति चाहिए, वो कहता इसके इतने रुपए लगेंगे, वो कम कर भाई, आगे जा, भाई आगे जा, मुझे तेरी जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरी जैसी मूर्ति तुझे दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी। झूठा अहंकार बहुत ज्यादा हो गया। और कहते हैं कि उम्र बढ़ते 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 उसे लगा कि उसके सामने मौत आने वाली है, उसे लगा कि मौत आने वाली है और उसको ले जाने वाली है। तो उसने सोचा कि मैं मौत को भी चकमा दूंगा। उसने क्या लिया संकल्प कि मैं मौत को भी चकमा दूंगा। और उसने हूबहू अपने जैसी दस मूर्तियां बना ली, हूबहू अपने जैसी दस मूर्तियां बना ली। यानी अगर मूर्तियों में वो भी खड़ा हो जाए तो पता नहीं चलता कि असली कौन है और नकली मूर्ति कौन है और इंसान कौन है। उसने हूबहू ऐसी मूर्तियां दस और बना ली। और जब मौत आई, जब मौत आई और उसने देखा तो मौत भी कंफ्यूजन में आ गई, मौत भी कंफ्यूजन में आ गई। मौत को भी लगा अरे यार इसमें असली कौन है और नकली कौन है, वो भी तय नहीं कर पाई। तो उसने एक चाल खेली। तो मौत ने एक चाल खेली कि आखिर कैसे पता करूंगी इसमें असली कौन है और नकली कौन है, मूर्ति कौन है और इंसान कौन है। और ये सोच करके मौत ने तारीफ करनी शुरू कर दी। मौत ने तारीफ करनी शुरू कर दी, अरे वाह क्या मूर्तियां बनाई हैं, अरे क्या शानदार नाक नक्श है, अरे क्या शानदार कलाकारी है। और कहते हैं जब इंसान की तारीफ होती है तो वो अहंकार ग्रस्त हो जाता है, फूल जाता है। अहंकार में आदमी फूल जाता है, पर याद रखना विनम्रता में आदमी फैल जाता है। अहंकार में तो फूल जाता है और विनम्रता में फैल जाता है। तो हमें फूलने की बजाय फैलने की कोशिश करनी चाहिए। तो जैसी तारीफ होने लगी तो उसका क्या हुआ, क्या हुआ, वो फूलने लगा, फूलने लगा और चेहरे पर उसके, चेहरे पर उसके प्रशंसा आ गई, अहंकार आ गया कि मैं इतना, मैं इतना, मैं इतना आर्टिस्ट की मौत भी मेरी तारीफ कर रही है, मौत भी मेरी तारीफ कर रही है। और कहते हैं कि तारीफ इतनी की, इतनी की, इतनी की, और वो फूल करके गुप्पा हो गया, फूल करके गुप्पा हो गया। फिर मौत ने दूसरा दांव खेला और उसने अब टिप्पणी करनी शुरू कर दी। अब मौत ने टिप्पणी करनी शुरू कर दी, आलोचना करनी शुरू कर दी। अरे ये तूने क्या मूर्ति बनाई है, यहाँ पर ये ठीक नहीं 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 है। और कहते हैं कि जब उसकी आलोचना हुई तो उसके अहंकार को चोट लगी, और अहंकार को जब चोट लगती है तो आदमी के भीतर में गुस्सा पैदा हो जाता है, और जब गुस्सा पैदा होता है तो उसको अपने आप पर कंट्रोल नहीं रहता है। और जैसे ही उसने आलोचना सुनी तो उसका क्रोध भड़क गया और जोर से चिल्ला पड़ा, अरे मौत, अरे मौत, तू क्या मेरी आलोचना कर रही है, अरे तुझे भी विवेक नहीं है कि क्या ठीक है और क्या गलत है। जैसे ही वो क्रोध में आग बबूला होकर उसने अपना, अपना हाथ ऊपर उठाया कि मौत ने उसको, मौत ने उसको दबोच लिया, पकड़ लिया। उसने कहा मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे भाई, बस तेरे में कोई कमी नहीं है, तेरे में कोई कमी नहीं है, लेकिन तू मेरे मौत के जाल में इसलिए फंसा कि तेरे में सिर्फ अहंकार की कमी है, तेरे में सिर्फ अहंकार की कमी है, इसलिए तू मेरे मौत के जाल में फंस गया। तो जब प्रशंसा होती है तो हम अहंकार ग्रस्त हो जाते हैं, और जब हमारी आलोचना होती है तो हम आग बबूले हो जाते हैं। यही हमारे जीवन की सबसे बड़ी कमी होती है। तो भगवान कहते हैं कि हमें अपने जीवन में विनम्रता को महत्व देना चाहिए, अहंकार को महत्व नहीं देना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि हम अहंकार पर विजय प्राप्त करें तो उसका पहला मंत्र है कि मैं और मेरे की बजाय हमें हम और हमारे शब्द का इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे ही हम बोलते हैं मैं, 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 मेरा, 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 तो हमारा अहंकार बढ़ने लग जाया करता है। और अगर हम मैं और मेरे की बजाय अगर हम और हमारे शब्द का इस्तेमाल करेंगे कि ये मकान किसने बनाया, हम ये भी कह सकते हैं कि मैंने बनाया, और हम ये भी कह सकते हैं कि हमने बनाया। तो आप बताएंगे कि अगर आपने ये कहा कि ये मैंने बनाया तो आपका अहंकार बढ़ेगा कि घटेगा? बढ़ेगा। और अगर आप इसकी बजाय ये कहेंगे कि ये तो हमने बनाया तो अहंकार हावी नहीं होगा। जैसे समाज में कोई काम हो रहा है, समाज में कोई काम हो रहा है और हम पूछते हैं कि भाई ये कौन निर्माण करा रहा है, तो कुछ लोग तो होते हैं जो कहते हैं गुरुजी ये मैं, ये मैं, मैं, मैं बना रहा हूं, ये मैं कर रहा हूं। और कुछ लोग होते हैं कि गुरुजी हम सब मिलकर के, हम सब मिलकर के कर रहे हैं। तो शब्द भी, शब्द भी हमारे जीवन में बहुत बड़ा काम करते हैं। तो मैं और मेरे की बजाय हम और हमारे का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। और नंबर दो, हमेशा हाथों को प्रणाम की मुद्रा से जोड़ करके रखना चाहिए। हमेशा हाथों को प्रणाम की मुद्रा में जोड़ कर रखना चाहिए। कोई भी हमसे मिले, कोई भी हमसे मिले, चाहे वो छोटा हो, चाहे वो बड़ा हो, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, हमेशा हमें उसका हाथ जोड़ करके स्वागत और सम्मान जरूर करना चाहिए। अगर हम हाथ जोड़ करके रहेंगे तो कभी अहंकार हावी नहीं होगा। और अगर हम हाथ जोड़ने की मुद्रा हमारे आदत में नहीं होगी तो छोटी-छोटी बातों पर अहंकार हावी हो जाएगा। तो आपने गुरुजनों को देखा होगा, जब भी आप गुरुजनों के पास आते हैं और प्रणाम करते हैं तो गुरुजन क्या करते हैं? हाथ जोड़ करके अभिवादन करते हैं, हाथ जोड़ के आशीर्वाद देते हैं। क्योंकि गुरुदेव समझाते हैं कि हाथ उठाकर तो दस लोगों का भी दिल नहीं जीत सकते, पर हाथ जोड़ करके तो लाखों लोगों का दिल जीत सकते हैं। हाथ जोड़कर हम लाखों लोगों का दिल जीत सकते हैं। तो हमेशा विनम्रता से भरे हुए रहने के लिए हमारे हाथों की मुद्रा इस तरह से जुड़ी हुई रहनी चाहिए। और नंबर तीन, हमेशा सम्मान देने की भावना रखिए। हमेशा सम्मान देने की भावना रखिए, कभी सम्मान लेने की भावना मत रखिए। अनेक लोग सम्मान लेना तो पसंद करते हैं पर सम्मान देना पसंद नहीं करते। उनको लगता है कि सम्मान मैं लूं, मुझे सम्मान मिले, मुझे सम्मान मिले, मुझे सम्मान मिले। लेकिन ये जो सम्मान लेने की जो भावना है ना, ये हमारे भीतर में अहंकार की आग को बढ़ा दिया करती है। तो कभी भी सम्मान लेने की भावना मत रखिए, हमेशा सम्मान औरों को देने की भावना रखिए, क्योंकि सम्मान लेने की चीज नहीं होती है, सम्मान हमेशा देने की चीज होती है। अगर आप केवल सम्मान लेने की भावना रखेंगे तो अप्रैल फूल बन जाएंगे। अगर आप केवल सम्मान लेने की भावना रखेंगे तो अप्रैल फूल बन जाएंगे, और सम्मान देने की भावना रखेंगे तो गुलाब के फूल बन जाएंगे। तो अपने जीवन में कभी सम्मान लेने की भावना नहीं, हमेशा सम्मान देने की भावना, हमेशा दूसरों की प्रशंसा करने की भावना, दूसरों की तारीफ करने की भावना, दूसरों को प्रोत्साहन देने की भावना रहनी चाहिए। कभी किसी का पानी उतारने की आदत नहीं डालनी चाहिए। और अहंकार को जीतने का अंतिम मंत्र, घर में कभी-कभी छोटा काम भी करने की आदत, कभी झाड़ू लगाने की भी आदत रहनी चाहिए, कभी पोछा लगाने की भी आदत रहनी चाहिए, कभी टॉयलेट को साफ करने की आदत भी रहनी चाहिए, कभी घर की सफाई करने की भी आदत रहनी चाहिए। ये सुनकर के माताएं और बहनें बड़ी खुश हो रही है कि आप हमारे पतियों को सुधार रहे हैं।
तो घर में छोटा काम करने की भी आदत रहनी चाहिए, क्योंकि इससे हमारा अहंकार टूटता है, इससे हमारा अहंकार टूटता है। नहीं तो लगता है कि अरे मैं ये कहा, याद रखना कोई भी काम छोटा नहीं होता है, सिर्फ हमारा मन ही है जो किसी काम को छोटा और किसी काम को बड़ा समझा करता है। तो हर काम अपने आप में अगर हम समर्पण भाव से और श्रेष्ठ भावों से करते हैं तो हर काम प्रभु की पूजा बन जाया करता है। तो अपने जीवन में कभी भी अहंकार को जगह मत दीजिए। हमेशा अहंकार के, अहंकार के पुजारी बनने की बजाय विनम्रता के पुजारी बनने की कोशिश कीजिए, क्योंकि याद रखना भरोसा नहीं है जिंदगानी का, भरोसा नहीं है जिंदगानी का, इंसान बुलबुला है पानी का। भरोसा नहीं है जिंदगानी का, इंसान बुलबुला है पानी का। अभी तो हम जी रहे हैं चेहरे बदल बदल कर, पर याद रखना एक दिन लोग ले जाएंगे कंधे बदल बदल कर, लोग ले जाएंगे एक दिन कंधे बदल बदल कर। तो किस बात का अहंकार, एक दिन आए थे और एक दिन वापस चले जाएंगे। छोटी सी जिंदगी है, तो इस छोटी सी जिंदगी में अहंकार ग्रस्त होने की बजाय प्रेम, मिठास और सम्मान, विनम्रता से भरे हुए रहिए। तो मानकर चलिए हमारी जिंदगी हमेशा मीठी और मधुर बनी हुई रहेगी। सबके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।